नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आप वीवो का फ़ोन इस्तेमाल करते हो और उसमें आपका प्ले स्टोर ओपन नहीं हो रहा है, चालू नहीं हो रहा है, तो इसको हम ठीक कैसे करें, आइए जानते हैं। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन को एक बार बंद करके चालू कर देना है, यानी रीस्टार्ट कर देना है। इससे आपकी दिक्कत ठीक हो जाएगी और आपके फ़ोन में जो प्ले स्टोर है वो चलने लग जाएगा। अगर आपका प्ले स्टोर फिर भी नहीं चलता है तो आप चेक करिए कि आपका फ़ोन में नेट है कि नहीं। हो सकता है आपके फ़ोन में नेट नहीं हो, उसकी वजह से आपको दिक्कत आ रही हो। तो अपने फ़ोन में नेट चेक करिए और उस नेट को ठीक करिए। अगर आपका प्ले स्टोर फिर भी नहीं चलता है तो आपको फ़ोन की सेटिंग में जाना है। अपने फ़ोन की सेटिंग को ढूंढिए। सेटिंग में आने के बाद आपको ये पेज मिलेगा। आपको यहाँ पे मिलेगा नीचे की तरफ ऐप्स। ऐप्स ऑप्शन पे आइए, आपको ये पेज मिल जाएगा। आपको मिलेगा सी ऑल ऐप्स, इस पे आइए, आपको मिलेगा यहाँ पे सारे एप्लीकेशन। तो इसके अंदर आपका गूगल प्ले स्टोर भी होगा, तो ढूंढ लीजिए। तो यहाँ पे नीचे की तरफ है हमारा गूगल प्ले स्टोर, तो मैं ढूंढता हूँ, ये रहा। इस पर टच करिए, आपको मिलेगा यहाँ पे स्टोरेज। इस पर टच करें, क्लियर स्टोरेज पर टच करें, ओके करें, या क्लियर डेटा मिल जाएगा, इस पर टच करिएगा। आपको मिलेगा फोर्स स्टॉप, इस पर आइए, ओके करिए। अब चेक करिए कि आपका प्ले स्टोर चलता है कि नहीं। अगर आपका प्ले स्टोर फिर भी नहीं चलता है तो आप थोड़ा सा वेट कर सकते हैं। हो सकता है कि अभी किसी के फ़ोन में प्ले स्टोर नहीं चल रहा हो। बाकी आप अपना नेट चेक करिएगा। मेन जो दिक्कत आती है वो नेट नहीं चलने की वजह से आती है, शायद आपका नेट नहीं चल रहा हो। तो आप इन तरीकों को फॉलो करें, आपकी दिक्कत सॉल्व हो जाएगी। वीडियो पसंद आई है लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।